अब हुई नबात बड़ा इमोजी वाला मेरी दिदी सपोर्ट कर रहे हैं बहुत हो स्वागत है दिदी थैंक्यू थैंक्यू हर हर महादेव दिदी बोल रहे हैं हर हर महादेव दिदी आपने नहीं बताया कि आप भी लाइब करती हो कि बस आप भी वीडियो डालती है दिदी बता दीजिए सुसान तुम यह लगता है कि चले गए आते हैं सिर्फ लाइक करने नहीं करते हैं लाएं वीडियो देख हाँ दीदी जरूर जरूर देखेंगे दीदी दीदी क्या कर इतना नोटिफीके सान आता है ना कुछ समझ में ना आते है किसको देखी किस को और देखी है कि कि मुझे से दो सिसे बने है ले अम हमारे लाइब में आते हैं मैं सपोर्ट करते हैं उससे मैं दिल से चाहथती हूं मैं जरूर देखूं घे आपके वीडियो वहूलूंगी नहीं इतना सब्सक्राइबर रो कि हमारे मोबाइल में न कि क्या बता हूं यही बात है लेकिन जो सपोर्ट करते हैं मैं उनको ज्यादा याद रखती हूं जो कभी नहीं आते बस वही का किया जाए इमोजी से मेरी दिदी बन रही है इमोजी के साथ सपोर्ट करें मेरी सुन्दर भजन वालिक दी मेरी पूनम दिदी भी बने हुई है हमारे साथ पूनम दिदी अपने जोड गई दिदी से अच्छा मैं गाती रहती हुँ दिदी मैं कुछ कुछ काना गाती रहती हुँ मैं एक से काल गाना गाती रहती हुँ एवाला गाना में हमारे सोड वीडियो भी है बहुत अच्छा एक्टिंग हुए जब जब अधगाटन थी ना राम मंदिर की उसी टाइम हमने बनाया हम अपने लड़के के राम बनाये हु लड़की को सीता और मैं हम लोग बहुत अच्छा से मतलब बन कर तब जाकर वीडियो डाली हुँ आप देखना सोड वीडियो में आपको मिल जाएगा बहुत मेहनत करते हैं दिदिए नहीं कि बस ऐसे हैं वीडियो डालो बना लो उठाकर डाल दो नहीं बहुत मेहनत करते हैं मुझे नहीं आ रहा है तब नहीं आ रहा है था आप ऐसा करी हुआ याप सर्च कर लिजिए प्रफाइल फोटो देख लिए दिदि को सर्च कर ये सदर भजान म Karl घ definitely और प्रफाइल को सदिदी बढ़े को देख लिजी आपको नहीं आ रहा है तो तब तो आपने उनको भी नहीं किया होगा क्या बोल रहे हैं कॉन दीदी थी भूल गई पहले आई थी को इस वीडियो को कन देंट कर कर लूं का वीडियो को अच्छा इसे करूंगी आच्छा दीदी सुन्दर भजन वाली दीदी बनी हो तो आप ऐसा करिए कि हमारे फर्स्ट वीडियो पर कामेंट छोड़ दीजे वहां से फुनम दीदी कर लेंगे आपको माली जे सबको नहीं आता है ने डारेक्ट करने मेरे अच्छा नीलम दीदी भी आचुके बहुत स्वागत है नीलम दीदी मेरे बाते ना और बताइए नीलम दीदी कैसी हो हाँ सुन्दर भजन वाली दीदी कमेंट छोड़ दीजिए बस वहीं से आपको कर लेंगे और बताइए नीलम दिदी कैसी हो आपको हमें एक सलाह देनी थी बनी हो तो कमेंट करिए